बच्चो आज की वीडियो में आपको वेंजन फा के बारे में बताएंगे कि चित्रों के द्वारा उसको कैसे पढ़ना है उसको किस प्रकार से लिखना है का जैसे पा होता है वैसे फा होता है लगबग लगबग और यह बहुत ही आसान सब्द होता है और इसको माबाब अगर इसका अभ्यास कराएं बच्चों को तो यह बच्चे जल्दी सीख सकते हैं तो बच्चों जैसे का हमने अब वेजन फाब बनाएंगे तो इसके लिए पांच लाइन वाली कॉपी लेनी है और यहां पे दूसरी रेखा पर इसको एक बिंदी बानी है और चौती रेखा पर और यहां से अंब कर दो यहां से नीचे भूआ रहेंगे और उपार एक रेका किती बानी है और अई यहां से बिंदी बारेंगे एक सिधी रेका दूसरी नीचे ले जाएंगे तो आझे वीजने एक सिधी रेखा करेंगे, नासी गुमाएंगे पा और ये पा और उपर एक रेखा मारेंगे सिधी, फिर यहां से एक सिधी रेखा, उपर एक रेखा नीचे लाते हुए पा नीचे ले लाएंगे और उपर एक पड़ी रेखा करेंगे, पा से पल, ऐसे यहाँ पे भी जदी रखा केचे इंगे उपर नीचे लाकर अधर फड़ी रखा पल उपर नीचे नीचे घूमाया पाशे पल अंच निचे सिद्धी रेखा के चेंगे पाबनाया पहले दूछे घुमाया पापर से फल उपर गफिरी रेखा चौछ रेखा तर और यहां पाबनाया दूछे घुमा कर उपार एक रेखा के जब तरह बच्चों को बारे बार बार वेजिन का अभ्यास कराई कम से कम गये कि ने को वेक पिन को घंशी करें जब है जब thriving बच्चों सब्सकर सब्सक्राइब करें ने सलटू जब सब्सक्राइब बने सबुआ कि और साथा ब Täको है अकसर बना के दें बोल्ड लेटर में उसमें कलर बनाएं और इसे समझेद कुछ जैसे फा से फल होता है फलो कर चित्र हो वाली कॉपियां हो या कॉपी हो या मालक्त बुखस हो उसमें कलर बढ़ाई तो बारे बार आप पे अभियास करेंगे तो बच्चों को फा वेंजर बन करें और अगर आप हमारे यूटूब चैनल बे नए तो सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे फेस्बूक इस्टाइग्राम को भी फॉलो करें अगर आपका कोई हमारा सजेशन है आप आप तो हम तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें कि बच्चों को कोटे के द्वारा लि इतार सकते हैं तो आपका सुझाओ भी हमें चेर करें